हेलो एवर्वन स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल में इस दोस्तों आज का जो वीडियो है उसमें मैं आपको तीन जो है टॉप के फीचर बताऊंगा आपके सैमसंग के फोन के और यह फीचर जो है आप किसी भी आंड्रोड डिवाइस में करतें के हैं ओर स्वाइस काफी यूसफुल है अगर आप वीडियो को देखें एजनी इन फीचर को देखेंगे तो आपको लगए तरक infinity यह पीटर आप ब्लाइब करके रहे और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए कर से रहे हमेरे आप नहीं है समस्कार दोस्तों में नाम है राके employed कमार और आपडेख रहे हैं RK Newstack Channel तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम पहले hidden features के बारे में बात करेंगे तो जैसे कि आप अपने phone में applications डाउनलोड करते हैं तो वो जो होते हैं आपकी internal memory में install होती है लेकिन मैं आपको आज एक trick बताऊँगा कि आप जो है कोई भी application अपने phone में download करेंगे तो वो सीधा आपके SD card में ही install होगी तो वो कौन सी setting है कहां पे आपको मिलेगी तो उसके लिए आपको जानागा आपके phone के setting पे दोस्तों phone की setting पे आप चलेगे setting पे जाने के बाद आपने developer option पे जाना है लेकिन आपको कुछ लोगों को पता नहीं होगा developer option कैसे show होता है उसके लिए जाना है सरसे पहले आपको about phone पे फिर जाना होगा आपका software information पे फिर bill number पे आपने 7 बार click करना है उसके बाद जो यह option आपको यहाँ पे show हो जाएगा developer option यहाँ पे आपने जाना है फिर यहाँ से उपर से आपने इसे ओन करना है फिर निचे को scroll down करना है फिर आपने यहाँ पे एक option ढूना है force allow app on external तो आपने जो है इसे यहाँ से ओन कर देना है मतलब कि आप कोई भी application डाउनलोड करेंगे वो आपके external SD card में shift हो जाएगी और आपका phone जो है बिलकुल ही साफ रहेगा और उसकी memory भी नहीं भरेगी और वो बिलकुल ही smoothly work करेगा और आपका phone hang भी नहीं होगा यह हमारा पहला hidden feature तो यह काफी अच्छा feature और काफी useful feature है तो यह हमारा था पहला feature अब हम जो है second features के बारे में बात करेंगे दोस्तों जैसे कि आप लोगों हो पता ही है आप जो है कभी songs गएरा सुनते हैं या फिर कई बात करते हैं तो आपकी sound जो है आप down करते हैं मतलब कि कम जादा करते हैं लेकिन आज मैं आपको trick बताऊंगा आप जासे कि up氣 मीडिया का sound है जासे कि मैं आपको बता दू यहाँ पे जासे कि यह आगे है अपकी meडिया का sound आप जो अगर इससे ज़दा यहाँ पे set करना चाहते हैं आप चाहते हैं कि इससे ज़दा है sound इसका बढ़े ना तो ये setting भी आप कर सकतें, इसे लौग कर सकते हैं जो volume है, इसे कर सकते हैं, shift कर सकते हैं अपने हिसाब से ओजसे कि ring tone है ring tone की sound की बार बार अब आपकी जादा हो जाती है लzw Landes अप चाहते हैं कि इससे जादा ना हो तो वो भी आप यहां पे set कर सकते हैं, और calling की करने का भी ववॉल्यम लॉङ के नाम की एक एप्लिकेशन आप इस तरह का ईंट verdad मालों कि आप मीडिया का साउंड जो offerings अड़िसर यहां पर हो आप जाते हैं यहां पर कर सकते हैं मालों कि मैं यहां पर इतना तो आप चाहते हैं कि इस से ज्यादा है की sound जो है ना बढ़े तो फोब हो जाए कर रहा हूं ना ही वो बढ़ रहे ही नहीं ज्यादा हो यह भिल्कुल लोक हो चुद्ission पैफ हो जाएगी लोटूट्थ की ही यहां पे लॉक हो जाएगी और अला लारम की भी यहां पे लोक हो जाएगी तो यह काफी अच्छी अप्लिकेशन लगी मुझे और यह आप भी डाउनलोड कर सकते हैं इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा इसका नाम है वोल्यूम लोक यह आपको प्लेश टॉर पे भी मिल जाएगी और उसक यह देखते हो फ्लेश ओन होगी फिर मैं शेक करूंगा अच्छा फीचर है और आप इस फीचर का भी मज़ा उठा सकते हैं उसके लिए आपको डाउलोड करनी होगी उसका लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा शेक लाइट और इस एप्लिकेशन को आप प्लेश टोर पे भी यह मिल जाएगी तो मैं आशा करता हूँ यह आपको जो ट्रिक्स थी तीनों काफी ज़्यादा अच्छी लगे होगी अगर अच्छी लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा अगर आप मेरे चैनल पे नहीं है तो इस चैनल को सब्सक्रा करना ना भूलेगा तो बाइबाइट टेकर जैहन जैभारत